यूपी पुलिस के एक और रंगीन मिजाज दरोगा जी धरे गए। पत्नी ने गर्लफ्रेंड के साथ जब रंगे हाथ पकड़ा तो फिर देखिए क्या हुआ। प्यार की पींगे बढ़ा रहे थे दरोगा जी, रोमांटिक था माहौल और सर चढ़कर बोल रहा था रोमांस। अचानक आदम की पत्नी तो फिर देखिए क्या हुआ। देखिए आधी रात को जब हुआ हाई वोल्टेज ड्रामा तो पुलिस को देना पड़ा दखल। कौन है ये खाकी वर्दी वाला नया नया उगा आशिक? UTTARPRADESH की स्वयं घोषित एवन पुलिस कुछ करे न करे लेकिन आशिकी बड़ी ही शिद्दत के साथ करती है और इसका सबूत गाहे बगाहे मिलता ही रहता है। अब एक और यूपी पुलिस के रंगीन मिजाज दरोगा जी की आशिकी का किस्सा वायरल हो रहा है और जब से ये मामला सामने आया है तब से सनसनी का माहौल बन गया है। श्रीमान दरोगा जी गर्लफ्रेंड के साथ में रोमांस का डोज ले रहे थे कि पत्नी ताड़का बन बीच में आ गई और उसके बाद जो हुआ उसने तो दरोगा जी और उनकी गर्लफ्रेंड का जुलूस निकाल दिया। मामला मेरठ का बताया जा रहा है, लेकिन अब पूरे देश में सुर्खियां बटोर रहा है और ये कोई पहला मामला नहीं है। ऐसे रंगीन मिजाज न जाने कितने दरोगा अब तक सुर्खियों में आए हैं और नप चुके हैं, लेकिन नया मामला तो आधी रात में हाई वोल्टेज ड्रामा क्रिएट करके सामने आया और फिर उसके बाद अपने ही विभाग के अधिकारी के खिलाफ पुलिस को मामले में दखल देना पड़ा। जानकारी की माने तो मेरठ में दरोगा को पत्नी और बेटी ने गर्लफ्रेंड के साथ बर्थडे पार्टी मनाते रंगे हाथों पकड़ लिया। इसके बाद पत्नी ने हंगामा शुरू कर दिया। बेटी और पत्नी ने रात 10 बजे पुलिस को सूचना दी। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर मामला शांत करवाया। इसके बाद दोनों पक्षों को चौकी लेकर पुलिस आई। इसके बाद आपसी समझौता करवाकर वापस घर भेजा गया। हालांकि दोनों पक्षों ने कार्रवाई से इनकार किया है। मुजफ्फरनगर के रहने वाले दरोगा वर्तमान में एटा में तैनात हैं। दरोगा की पत्नी मुजफ्फरनगर में ही घर पर बच्चों के साथ रहती हैं। बिजली बम्बा बाईपास के ग्रीन विलेज कॉलोनी में दरोगा की गर्लफ्रेंड रहती है। गुरुवार को दरोगा की गर्लफ्रेंड का बर्थडे था। गर्लफ्रेंड का बर्थडे मनाने के लिए बिना छुट्टी लिए दरोगा जी मेरठ पहुंच गए। दरोगा के मेरठ आने की खबर किसी तरह पत्नी को चल गई। इसके बाद पत्नी बेटी को साथ लेकर ग्रीन विलेज कॉलोनी मेरठ आ गई और प्रेमिका के घर पर पहुंच गई। यहां पत्नी ने जब दरोगा पति को प्रेमिका का जन्मदिन मनाते रंगे हाथों पकड़ा तो हंगामा हो गया। इसके बाद शॉपिंग मॉल चौकी पुलिस भी मौके पर पहुंच गई। पुलिस ने दोनों पक्षों को शांत करवाया। चौकी प्रभारी गौरव का कहना है कि दरोगा रिश्ते की भतीजी के जन्मदिन में आया था, पत्नी ने आकर हंगामा कर दिया। दोनों को घर भेज दिया गया है। दोनों ने किसी शिकायत से मना किया है, लेकिन जिस तरह से हंगामा हुआ उसने पड़ोसियों का खूब मनोरंजन किया। मामला अब सुर्खियों में है और लोग सवाल दाग रहे हैं कि जनाब को अपराधियों के हाथ में हथकड़ी लगानी थी, लेकिन खुद प्रेम की हथकड़ियां लगा बैठे और अब सवालों से घिरे हैं और एक्शन की तलवार सिर पर लटक रही है। Bureau report, media Halchal.